इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं दोस्तो टाटा पावर के बारे में कॉल इंडिया लिमिटेट के बारे में, ट्राइडेंट लिमिटेट के बारे में विप्रो लिमिटेट के बारे में, जुबिलेन फूड वर्क्स लिमिटेट के बारे में और साथ ही साथ बात करने वाले हैं यहां पर एक और शेर्स के बारे में जहां पर आज के दिन काफी बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन अगर आपने चैनल पर फर्स टाइम विजिट के आये तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिलकुल भी मत बुलेगा टाटा पावर और अडानी पावर की डीटेल एनालिसिस वीडियो में आलरेडी आपके साथ शेर कर चुका हूँ यदि आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखिए तो जल्दी से जल्दी आप उस वीडियो को भी चेकाउट कर सकते हैं लेकिन उस वीडियो की बात में Tata Power को लेकर एक और बड़ी announcement निकल कर आई है, एक और बड़ी खुश खबरी Tata Power के shareholders के लिए यहाँ पर निकल कर आई है, जिसका एक positive outcomes आपको Tata Power के quarter one के result के अंदर देखने को मिल सकता है, तो आज के दिन जो Tata Power के अंदर गिरावट देखने क देल चुका है, जियां दोस्तों, Tata Power के now charge rupees 2 more per unit of power in महरास्टा, आप देख सकते हैं, 19 अप्रेल 2022 आज ही के दिन ये news निकल कर आई है, इसका एक बहुत बड़ा benefit Tata Power को मिलने वाला है, महरास्टा एनरजी मिनिस्टर डॉक्टर नीतीन राथ is an exclusive interview with CNBC TV18 has said that issue at the 4000 मेगावाट call base, मुंदरा प्लांट have been resolved, the महरास्टा गवर्मेंट lead by उद्दव ठाकरे is agreed to Tata Power's tariff demand of 5 rupees per unit, यानि कि अभी जो Tata Power tariff को यहाँ पर charge कर रही थी, वो 3 रुपे पर unit से charge कर रही थी, अब यहाँ पर 5 रुपे पर unit से Tata Power charge करेगी, तो काफी बड़ी approval Tata Power को यहाँ पर मिल क्योंकि अभी तक Tata Power के जो यहाँ पर raw material से यानि की coal की जो supply है, उनकी prices बढ़ रहे थे, लेकिन Tata Power के जो margins थे, वो नहीं बढ़ पा रहे थे, लेकिन इस news के बाद में definitely company को इसका काफी ज़्यादा benefit मिलने वाला है, यदि आपने Tata Power के अंदर investment कर रखा है, तो यहाँ पर अब अपनी positions को long term purpose से hold करते हुए चल सकते हैं, बात कर लेते next shares के बारे में जिसका नाम है Trident Limited, Trident Limited के अंदर आज की दिन हमें 3.5% तक की गिरावट देखने को मिल रही है, market में volatility बहुत ज़्यादा है, जिस करण से Trident के अंदर भी आपको इतने बड़े up and downs देखने को मिल लेकिन shares अभी भी लगबग 300% के profit में हमें देखने को मिल रहा है, और सबसे खास बात यह है कि Trident अपने 49 रुबिस के stop loss के उपर ही अभी भी आपको trade करते हुए देखने को मिल रहा है, बात करे Trident Limited को लेकर आज के दिन क्या बड़ी update निकल कर आई है, तो 19 अप्रिल 2022 देख सकते हैं, आप आज ही के दिन, जो shareholders थे, Trident Limited के उनकी तरफ से यहाँ पर approval मिल चुका है, इन डिपेंडेंट डाइरेक्टर्स कंपनी ने नियुक किया है, उसको लेकर भी और साथ ही साथ कुछ और बड़े outcomes भी यहाँ पर कंपनी की तरफ से निकल कर आए हैं, जो कि already मैं तो link आपको description box में मिल जाएगी, Trident Limited के अंदर भी आप अपनी positions को hold करते हुए चल सकते हैं, next trading से week के अंदर हमें ये share ASM list से भी बाहर आते हुए देखने को मिल सकता है, जिस कारण से यहाँ पर भी TG possible है, बात कर लेते हैं next shares के बारे में जिसका नाम है Vipro Limited, Vipro Limited के अंदर आज के दिन भी हमें लगबग 1.5 से पौने 2% तक की गिरावट देखने को मिल रही है, पिछले एक महिने में Vipro Limited का shares भी लगबग 12% से crash हो चुका है, तो बात करें कि Vipro Limited को लेकर आज के दिन क्या बड़ी update निकल कर आ रही है, Vipro Limited ने अपने shareholders के लिए जो 5 रुपे पर shares का interim dividend declare किया था, जिसकी extra 5 April 2022 थी, तो जो भी eligible shareholders हैं, उनके bank accounts के अंदर Vipro Limited का जो dividend है, वो आज के दिन credit कर दिया गया है, तो सबसे पिलिए आप अपने number of shares के according 5 रुपे को multiply करके अपने bank accounts के अंदर dividend को check कर सकते हैं, और अगर आपको dividend अभी तक received नहीं हुआ है, तो नीचे comment section box में लिखकर आप बता सकते हैं, हम आपके लिए जो भी possibility हो पाएगी, वो आपकी help करने की पूरी तरीके से कोशिश करेंगे, Vipro Limited के financial result 29 अपरिल 2022 के दिन company declare करने वाली है, तो result के पिले आपको इस shares के अंदर अपनी positions को loss में square up बिलकुल भी नहीं करना है, company बहुत ही शां investors हैं, तो यहाँ पर आप buy on dip करते हुए चल सकते हैं, बात कर लेतें next shares के बारे में जिसका नाम है call India Limited, आज की दिन जहां market में आपको गिरावर देखने को में मिली, वहीं call India Limited के अंदर हमें लगबत 3.5-4% तक की शांदर तेजी देखने को मिल रही है, उसके बीचे की सबस 2022 के अंदर, company ने 1.64 million tons की calls की supply करी है, thermal power company को, जो की last year में, April 2021 में 1.43 million tons की थी, तो काफी शांदर ग्रोथ यहाँ पर देखी जा सकती है, और आने वाले सालों में भी यह ग्रोथ इसी प्रकार से बताई गई है, expect करी गई है, तो call India Limited के अंदर भी अगर आपने investment कर रखा है, तो 220 रुपे तक का resistance आप यहाँ पर लेकर चलते हुए, अपनी positions को hold करते हुए चल सकते हैं, बात कहले थे next shares के बारे में, जिसका नाम है LTI, जी यहाँ दोस्तों LTI ने अपने financial result आज के दिन डिकलेर कर दिये है, 19 अप्रिल 2022, टहाँ पर LTI ने अपने shareholders के लिए 30 रुपे प per shares का, interim dividend भी, final dividend भी यहाँ पर declare किया है, जिसकी record date अभी company ने announce नहीं करी है, shareholders के approval मिलने के बाद में company यहाँ पर जो record date है, उसे भी announce कर देगी, बात करें के LTI की result किस प्रकार से यहाँ पर निकल कर आए हैं, तो आप देख सकते हैं, सारे figures rupees in millions हैं याने की rupees in lakhs हैं, जिसमें स जो कि last year के comparison में काफी अची है, और quarter on quarter basis पर भी काफी अची है, अगर net profit after tax की बात करें, तो 6 करोड सेती लाग रुपे का company ने net profit generate किया है, जो net profit भी last year के comparison में काफी शानदर है, और quarter on quarter basis पर भी काफी अच्छा देखा जा सकता है, जिस कारण से company के earning per share ratio के अंदर भी हमें का काफी अच्छी growth देखने को मिल रही है, वो LTI के अंदर बले ही आज के दिन आपको 8-8.5% की गिरावट देखने को मिल रही है, लेकिन ये shares भी long term investors के लिए काफी अच्छा है, हाला कि LTI और mind tree के जो यहाँ पर merger को लेकर news निकल कर आई थी, उसमें mind tree के statement के आने के बाद में आज mind tree के अंदर भी 10% की गिरावट देखने को मिली और L&T के अंदर भी आज के दिन हमें लगब 8-8.5% की गिरावट देखने को मिल रही है, mind tree की तरह से clearly के दिया गया है, कि यहाँ पर जो news आपको बाजार में देखने को मिल रही है, जो merger की news वो एक speculative है, अभी किसी प्र से भी ज्यादा crash होते वे देखने को मिल रहा है, हाला कि इस गिरावट के बीचे की सबसे बड़ी वजाए कि Jubiland Foodworks Limited ने जो 5-1 के ratio का split announce क्या था, उसी के according आज हमें इसकी share price adjust होते वे देखने को मिली है, लेकिन आज के दिन shares की price adjust होने के बावजूद हमें shares के अंदर बात करें कि Jubiland Foodworks Limited के अंदर आपको क्या strategy लेकर चलने हैं, तो कंपनी के पिछले अगर 9 महीने के data को compare करें, तो कंपनी का जो operating profit margin percentage है, वो बहुत ही शांदर तरीके से grow हो रहा है, जिस कारण से कंपनी यहाँ पर काफी अच्छा profit भी बना पा रही है, 429 करोड रुपे के श चल सकते हैं, उमीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी, अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे like और share का नामत बुलेगा, मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए stay connected, stay updated